खरौंधी प्रखन के यूपी सीमा पर बने चेक पॉस्ट उत्रप्रगेश से आने वाले हर वहन गर जांच किया जा रहा है ताकि कोई भी बगैर इपास के जार्खरण में प्रवेश ना कर सके आज सनिवार को खरौंधी में साप्ताहिक बजार के वज़े से उत्तरप्रदेश के कौन में आने वाले लोगों पर निगरानी रखी गई ताकि बजार में भीडभार ना लगे साप्ताहिक बजार को देखते हुए जांच को और तेच कर दिया गया सगन जांच में कई वहन के पास ईपास नहीं रहने के वज़े से उसे वापस लोटना पड़ा जबकि कई वहन नियम के अंदेखी कर प्रवेश करना चाह रहे थे जिसके वहन का कागजाद जांच किया गया जिसमें तीम मोटरसाइकल को बगैर कागजाद के पकड़ा गया ह चेक पोस्ट पर तैनात, ASI सुनिल सिंग, मजिस्ट्रेट के रूप में तैनात, अजमेरी अनसारी ने बताये कि उच्च पडादिकारी के निर्देश अनुसार बगैर E-PAS के जारखंड में प्रवेस वर्जित है जिसके वज़े से कई वहान E-PAS के वज़े से पुना लौट जा रहे हैं उन्ही को धारकरण में प्रवेस की अनुमती है जिसके पास E-PAS नहीं है उसे अनुमती नहीं दी जा रही है वैसे लोगों को चेक पोस्ट पर नहीं रोका जा रहा जो अपना इलाज करने जा रहे हैं या उत्तर प्रदेश से लौट रहे हैं सरकार इवं गढ़वा जीला प्रसासन के नियम का पालन किया जा रहा है